मेरे पहरे देश्वासियों, बीते कुछ वर्षों में हमने स्वास्त खेत्र से जुड़ी कई बड़ी चुनोतियों पर विजय पाई है। इसका पूरा स्रे हमारे मेडिकल एक्सपर्ट्स, साइंटिस्ट और देश्वासियों की इच्छा शक्ति को जाता है। हमने भारत से स्मॉल पॉक्स, पोलियो और गीनी वाम जैसी बिमारियों को समाप्त करके दिखाया है। आज मन की बात के स्रोताओं को मैं एक और चुनोति के बारे में बताना चाहता हूँ जो अब समाप्त होने की कगार पर है। ये चुनोति हैं, ये बिमारी हैं, काला जार। इस बिमारी का परजी भी सेंट फ्लाय है, यानि बालू मक्खी के काटने से भैलता है। जब किसी को काला जार होता है, उसे महिनों तक बुखार रहता है, खुन की कमी हो जाती है, शरीर कमजोर पड़ जाता है, और बजन भी घड़ जाता है। ये बिमारी बच्चों से लेकर बड़ों तक किसी को भी हो सकती है। लेकिन सब का प्रयास से काला जार नाम की ये बिमारी अब तेजी से समाप्त होती जा रही है। कुछ समय पहले तक काला जार का प्रकौप चार राज्यों के पचास से अधिक जीलों में फैला हुआ था। लेकिन अब ये बिमारी बिहार और जारखन के चार जीलों तक ही सिमट कर रह गई है। मुझे विश्वात हैं बिहार जारखन के लोगों का सामर्थ उनकी जागरुकता इन चार जीलों से भी काला जार को समाप्त करने में सरकार के प्रयासों को मदद करेगी। काला जार प्रभाविक छेत्रों के लोगों से भी मेरा आगरह है कि वो दो बातों का जरूर ध्यान रखे। एक है सेंट फ्लाय या बालू मक्खी पर नियंत्रा और दूसरा जल्द से जल्द इस रोग की पहचान और पूरा इलाज। काला जार का इलाज आसान है। इसके लिए काम आने वाली दवाएं भी बहुत कारगर होती हैं। बस आपको सतर्क रहना है। बुखार हो तो लापरवाही ना बरते और बालू मक्खी को खत्म करने वाली दवाईयों का छिरकाव भी करते रहें। जरा सोचिए हमारा देश जब कालाजार से भी मुक्त हो जाएगा तो ये हम सभी के लिए कितनी खुशी की बात होगी। सबका प्रयास की इसी भावना से हम भारत को दो हजार पचीस तक टीबी मुक्त करने के लिए भी काम कर रहे हैं। आपने देखा होगा बीते दिनों जब टीबी मुक्त भारत अभ्यान शुरू हुआ तो हजारों लोग टीबी मरीजों की मदद के लिए आगे आए। ये लोग निक्षे मित्र बनकर टीबी के मरीजों की देखभाल कर रहे हैं। उनकी आर्थिक मदद कर रहे हैं। जन सेवा और जन भागिदारी की यही शक्ति हर मुश्किल लक्ष को प्राप्त करके ही दिखाती है।